Hello, my name is Shitiz Srivastava and this is my video blog. So आज मैं एक ऐसी फ़िल्म के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिसके बारे में मुझे बहुत टाइम पहले किसी ने बताया था, पर उस टाइम पे मुझे इसका प्रिंट नहीं मिला था। और अभी आ, कल परसों मैं ऐसे ही अमेज़न पे ऐसी कुछ सर्च कर रहा था और मेरे सामने एकदम से फ़िल्म आ गई और मुझे याद आया कि इस फ़िल्म का नाम मैंने कहीं सुना है, मुंबई में मुझे किसी ने इसके बारे में बताया था एंड I realise कि मेरे को इसको देखना है। मैंने उस गूगल किया और जो स्टोरी थी वो वैसी ही थी जो मैंने आज से आठ दस साल पहले जिसने मुझे सुनाई थी वो वाली स्टोरी थी। एंड I remember कि इस फिल्म को मैंने कितना ढूंढा था इंटरनेट पे और मुझे नहीं मिल रही थी ये फिल्म, क्योंकि सबटाइटल भी नहीं थे और अवेलेबल भी नहीं थी, कॉपीराइट इशू होंगे या जिस वजह से भी, क्योंकि बहुत सारी मराठी फिल्में ऐसी हैं जो बहुत अच्छी हैं और वो यूट्यूब पे नहीं पड़ी हैं। जैसे बहुत सारी फिल्में आपको यूट्यूब पे मिल जाती हैं, मलयालम, तमिल, तेलुगु मिल जाती हैं, पर मराठी अच्छी फिल्में आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेंगी। आ, उतना डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है उसका, उतने फैंस नहीं हैं शायद उनके। पर I think Marathi is one of the most underrated film, regional film areas of India. बहुत बढ़िया फिल्में बनती हैं उसमें। और रिसेंटली मैंने अभी एक और फिल्म देखी थी जो मैंने दोबारा दोबारा देखी, मतलब उससे पहले मैं कई बार देख चुका हूँ उस पिक्चर को, वो है मी शिवाजी बोलतोय, सचिन खेड़ेकर और महेश मांजरेकर की। वो पिक्चर मुझे काफ़ी अच्छी लगती है और मैं ऐसी बीच में से कुछ देख रहा था, देखते देखते मैं पूरी पिक्चर देखने लग गया। सो, वैसे ही ये फिल्म है Deool. Deool की खासियत ये है कि इसमें जो दो लोग हैं, मैं मुझे लगता था पहले दोनों भाई हैं, Umesh kulkarni और Girish Kulkarni. तो Umesh kulkarni बेसिकली एक डायरेक्टर हैं, फिल्म डायरेक्टर हैं, जिन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी फिल्में बनाई हैं। आ, और Deool उनमें से एक है। Deool अमिताभ बच्चन फिल्म कॉर्पोरेशन के साथ भी इन्होंने एक फिल्म बनाई थी, आ, मैं नाम भूल गया उस पिक्चर का, पर बहुत अच्छी फिल्म थी। आ, उसके बाद उन्होंने ये फिल्म बनाई थी Deool. 2009 में अमिताभ बच्चन फिल्म कॉर्पोरेशन के साथ एक फिल्म बनाई थी। उसके बाद 2011 में उन्होंने Deool बनाई थी और Deool के बाद उन्होंने कुछ ज़्यादा शायद फिल्में नहीं बनाई हैं, because this film was huge, it got a lot of national awards. और इसके लिए नेशनल अवार्ड मिला था इनको Girish Kulkarni को, Best Actor का एंड बेस्ट स्टोरी राइटर का। Girish Kulkarni एक ऐसे एक्टर हैं जिनके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि मुझे लगता है कि हर कोई ना फहद फाजिल फहद फाजिल करता रहता है। इसके पीछे एक अच्छा रीज़न ये भी है कि फहद फाजिल अच्छा एक्टर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, पर उससे अच्छा उसका पीआर भी बहुत अच्छा है। मतलब we don't understand this thing that Fahadh Faasil की बहुत सारी फिल्में ऐसी हैं जो वो खुद ही प्रोड्यूस करता है, because he is quite a rich guy. पापा बहुत अमीर हैं, ऑफ कोर्स ही बात है। तो उसके अगर आपके पास पैसा भी है और आप टैलेंटेड भी हो तो फिर तो उससे अच्छा क्या ही हो सकता है। तो वो चीज़ फहद फाजिल के साथ है और Girish Kulkarni के साथ वैसा कुछ नहीं था। पर Girish Kulkarni आई थिंक मुझे लगता है कि इनको ज़्यादा फिल्में मिलनी चाहिए थी, पर इन्होंने नहीं करी। अगर आपको नहीं पता Girish Kulkarni कौन है तो गूगल कर लेना। अगर तब भी समझ में नहीं आता है तो याद रखना कि ये अनुराग कश्यप की एक फिल्म है अगली, उसमें इंस्पेक्टर का जो रोल किया था वो Girish Kulkarni है and he is one of the best actors Indian cinema has ever seen. और मैं Girish Kulkarni का फ़ैन अगली पिक्चर से ही हुआ था और अगली के पहले मैंने उनके कुछ सीन्स यूट्यूब पे देखे थे जो मुझे बहुत अच्छे लगे थे फिल्मों के।
बट उनकी जो नेचुरल एक्टिंग है, मतलब कि आंखों से खेलना, एक्सप्रेशन से खेलना और स्टेयर करना और वो साउंड, नेचुरल साउंड जो आदमी रियल टाइम रियल लाइफ में प्रोड्यूस करता है, हाँ, हम्म, हाँ, अजीब तरह से साउंड बनाना, वो मैं Girish Kulkarni बहुत अच्छे से करता है। मतलब कि ऐसा लगता ही नहीं है कि आप मतलब Girish Kulkarni की एक्टिंग देख के ऐसा कभी नहीं लगता कि आप वो एक्टिंग कर रहा है बंदा, ऐसा लगता है कि वो खुद को ही परफॉर्म कर रहा है और and he is enjoying the character very much. मतलब जब ये फिल्म स्टार्ट हुई Deool, तो इसका कैरेक्टर है जो अपनी गाय को ढूंढ रहा है। ट्रस्ट मी, लिटरली ऐसा नहीं लगता है Girish Kulkarni एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम करने वाला आदमी था। तो Girish Kulkarni बेसिकली एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करने वाला आदमी था जिसने जॉब छोड़ के अपना थिएटर वेटर शुरू किया, उसके बाद फिल्मों में काम करना शुरू किया। And he is very brilliant guy because he writes the screenplays of all the films of Umesh Kulkarni. तो umesh kulkarni अच्छे दोनों भाई नहीं है, रिश्तेदार नहीं है, कहीं से भी ऐसा कुछ नहीं है। Umesh Kulkarni basically F T I से हैं और अपना फिल्म ग्रेजुएशन, फिल्म डायरेक्शन का डिप्लोमा या जो भी अंडर पोस्ट ग्रेजुएशन का डिग्री जो भी मिलता है वहाँ से, वो लेने के बाद अपना इन्होंने अपना फिल्म मेकिंग का करियर स्टार्ट किया और Girish Kulkarni ने अपना एक्टिंग का करियर स्टार्ट किया और राइटिंग का करियर स्टार्ट किया। And initially he was writing because acting में उतना नहीं मिल रहा था फिल्मों में काम, वो थिएटर कर रहे थे। पर धीमे वो फिल्मों में उमे-, umesh kulkarni की फिल्मों में छोटे-छोटे रोल कर लेते थे और बाद में उन्होंने अच्छे बड़े रोल करने शुरू किया। और इस Deool के बाद से तो he became like huge because he won national awards, 2 national awards for it, one for actor and one for writer. So he was huge at that time. So story Deool की जो मुझे बहुत टाइम पहले किसी ने बताई थी वो यही थी कि कैसे एक छोटे से इंसिडेंट पे पूरी फिल्म जो है वो बेस्ड है कि कैसे गांव में किसी को ऐसा भरोसा हो जाता है कि इस पर्टिकुलर पेड़ में और इस पर्टिकुलर गाय में भगवान है और लोग उसको मानने लग जाते हैं और वहाँ पे एकदम से जमावड़ा शुरू हो जाता है, सामान बिकने लगता है, चीज़ें होने लगती हैं। वो उस बारे में कहानी थी। और उसने मुझे जो कहानी बताई थी, मुझे याद है उसने बताया था कि गाय जो थी वो मर जाती है और एंड में उस गाय को वो लोग रिप्लेस कर देते हैं। वो कहानी उसने मुझे गलत बताई थी, तो वो वैसी कहानी नहीं है। आ, भगवान चोरी हो जाते हैं और भगवान को रिप्लेस किया जाता है। तो बेसिकली फिल्म जो है वो globalization के ऊपर है कि किस तरह से इंसान जो है वो मार्केटिंग जीनियस है और किसी भी चीज़ को कभी भी बेच सकता है, इवन भगवान को बेच सकता है। तो ये जो कैरेक्टर है बेसिकली इसका Girish Kulkarni का, तो Girish Kulkarni का कैरेक्टर सुबह सुबह टहल रहा होता है, अपनी गाय को ढूंढ रहा होता है और इसको ऐसा लगता है, ऐसा विजन आता है कि आ, मुझे भगवान दिखे हैं। और he is, he is very natural, मतलब he is very genuine about it, मतलब वो लिटरली बिलीव करता है कि उसको भगवान मिले। ऐसा नहीं कोई झूठ बोल रहा है, डिल्यूजनल है, उसको ऐसा लगता है क्योंकि उसका faith बहुत हाई है। तो वो ये जाके गांव में सबको बोलना शुरू कर देता है। अब जब सबको गांव में बोलना शुरू कर देता है तो कुछ लोग होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि इसका फ़ायदा भी उठाया जा सकता है। धीमे धीमे उनके दिमाग में ये सारी चीज़ें आती हैं, तो वो वहाँ पे उस faith का फ़ायदा उठाने लगते हैं अपने नेतागिरी दिखाने के लिए, अपना वो करने के लिए कि हम मंदिर बनाएंगे, हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे।
और वो जो छोटी सी चीज़ थी वो एकदम से बढ़ने लग जाती है। और उसी में ये इनमें से जो वो एक नेता होता है जिसका ये होता है कि मुझे यहाँ पे रसूल रसूख वाला बनना है, वो पाँच सौ रुपये दे के एक न्यूज़पेपर आर्टिकल पब्लिश करवाता है, जिससे सारी चीज़ें एकदम से चेंज हो जाती हैं, लोगों की आस्था हो जाती है, लोग वहाँ पे आने लगते हैं उसको उस जगह को देखने के लिए। अब पैसा आने लगता है, अब पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व हो जाते हैं, मीडिया इन्वॉल्व हो जाता है और धीमे धीमे वो पूरा temple बन जाता है। पर इस बीच क्या होता है, जो Girish Kulkarni है उसके साथ कुछ अच्छा नहीं होता है। उसकी गाय को भी ले जाके वो लोग वहाँ पे बांध देते हैं, उसकी पूजा हो रही है, उससे भी पैसे आ रहे हैं। पर Girish Kulkarni हमेशा मानता है कि ये सब भगवान की इच्छा है और भगवान की इच्छा से हुआ है और भगवान ने सबको इतना दिया है कि गांव में सबके पास आज काम आ रहा है, सब लोग अपने अपनी शॉप्स लगा के बैठे हैं, कितना अच्छा हो रहा है, सब भगवान अच्छा चीज़ें कर रहा है। पर बाद में उसके साथ ही बुरा होता है जब उसे पता चलता है कि उसकी गाय जो है उसकी कोई केयर नहीं कर रहा है, उस किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उसकी गाय को चोट लग गई है, वो गिर गई है, लोग तब भी उसको पूजा करे जा रहे हैं। तो एंड में वो एकदम से परेशान हो जाता है कि मतलब this kind of thing doesn't happen, this shouldn't happen, और वो भगवान को लेके चला जाता है। अब इधर पे जो कैरेक्टर्स हैं, वो जो पॉलिटिशियंस थे, जो गांव के बड़े-बड़े सरपंच लोग हैं, वो परेशान हो जाते हैं कि भगवान चले गए तो आस्था चली गई, आस्था चली गई तो लोग आना बंद कर देंगे। तो वो कुछ दिन के बाद नाटक करते हैं और एक बड़े सेरेमनी के साथ नए भगवान वहाँ जाके रख देते हैं, विच ऑल्सो शोज कि you know even in this world even the god is replaceable. और जो Girish Kulkarni का कैरेक्टर होता है वो जो अपने भगवान होते हैं उनको लेके जाता है और पानी प्रवाहित कर देता है कि आपको बंधने की ज़रूरत नहीं है एक मंदिर में, जहाँ लोग ताले में आपको रखते हैं, आप पानी में अपनी इच्छा से जहाँ जाना है आप जाओ, आप नर्मदा में जाना है, तापी में जाना है, जिस भी नदी में आपको जाना है आप जा सकते हो। तो ये दो कॉन्ट्रास्टिंग थॉट्स हैं जो इसमें दिखाए गए हैं। हालांकि मैंने काफ़ी पिक्चर आपको बताई दी है, बट ये पिक्चर मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों ने नहीं देखी होगी, नाम भी नहीं सुना होगा। और अगर आप अपने आप को फिल्म बफ कहते हैं देन आई मस्ट रिकमेंड कि आपने ये फिल्म ज़रूर देखी हो, क्योंकि मैं बहुत टाइम से इस फिल्म को देखना चाहता था और नहीं देख पाया था, पर फाइनली मैंने इस फिल्म को देखा है। The greatest thing about this film is the casting. Girish Kulkarni casting तो अच्छी है ही, उसके अलावा Nana Patekar ने जो रोल किया है या Dilip Prabhawalkar ने जो रोल किया है, किशोर कदम ने जो रोल किया है, Sonali Kulkarni ने जो रोल किया है, और भी जो मराठी एक्टर्स हैं जिनके अभी ऐसे मुझे नाम सबके याद नहीं रहते, तो उनके जो रोल हैं वो आ, बहुत ही कमाल के। Nana Patekar से मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि Nana Patekar जैसा एक्टर, जैसे मैं खुद फिल्म नरेट करता हूँ लोगों को और स्क्रिप्टें देता हूँ, तो मुझे पता है कि एक्टर्स नॉर्मली तैयार नहीं होते हैं किसी भी फिल्म को इस तरह से करने के लिए। इतना छोटा सा रोल है, बहुत इन्फ्लुएंशियल रोल नहीं है Nana Patekar का, और बहुत ही कैरेक्टर ग्राफ्स भी नहीं है, और ऐसा भी नहीं कि बहुत हीरोइक रोल हो, फिर भी Nana Patekar ने वो रोल किया। और ये चीज़ मुझे marathi film industry की अच्छी लगती है कि वहाँ पे वहाँ के जो आर्टिस्ट हैं वो अपनी इंडस्ट्री को बहुत सपोर्ट करते हैं। इवन छोटे-छोटे से रोल भी होते हैं तो वो करते हैं। Naseeruddin Shah ने भी आके इसमें अच्छा रोल किया और बड़ा अच्छा लगता है कि Naseeruddin Shah की भारी आवाज़ में आपको मराठी सुनने को मिलती है। एंड मराठी ऐसी लैंग्वेज है कि अगर आप देखोगे तो आपको थर्टी फोर्टी परसेंट समझ में आ ही जाएगी अगर आपको हिंदी आती है तो। तो इतना मुश्किल नहीं होता उसको समझने में। आप थोड़ा सा पाँच छः मराठी फिल्में देखोगे तो मुझे लगता है आपको मराठी भी बोलने में आने लगेगी और आप समझने लगोगे मराठी लैंग्वेज क्या है, क्योंकि बहुत ही हिंदी से मिलती जुलती लैंग्वेज है। सो एनीवेज, Nana Patekar का रोल बहुत अच्छा है और Sonali Kulkarni का छोटा सा रोल है पर बहुत अच्छा है। मतलब वो भी मतलब कितना सपोर्ट करते हैं अपने फिल्म मेकर्स को। उस टाइम पर उन्होंने इस तरीके के रोल्स किए जो कि इतने अगेन बहुत बड़े रोल्स नहीं थे पर बहुत अच्छे रोल हैं कि वो करने चाहिए किसी भी एक्टर को। Dilip Prabhawalkar का जो रोल था वो मेरे ख्याल से एक मेंटर का था या एक कॉन्ट्रास्ट कैरेक्टर का था जो आता है ये दिखाने के लिए कि जो भी हो रहा है वो गलत है, वरना ऑडियंस को कैसे पता चलेगा कि जो हो रहा है वो गलत है, क्योंकि ऑडियंस के दिमाग में ऐसे में सवाल उठने लगता है कि जो चीज़ें हो रही हैं क्या वो सही है कि आप एक आस्था बनाते हो फिर उस आस्था के आसपास उस आस्था का इस्तेमाल करने लग जाते हो, but this is what happens in the real world, so is it right और is it wrong. तो there is also a little bit of debate जो खुलती है फिर बंद हो जाती है, वो है साइंस और religion के बीच में, साइंस और belief के बीच में, कि साइंस पे भरोसा किया जाए कि religion और belief पे भरोसा किया जाए या किस चीज़ पे वो भरोसा किया जाए। पर Dilip Prabhawalkar का जो कैरेक्टर है वो एक ऐसे आदमी का है जो रेशनल है, जो सेफ थिंकर है, जो मुझे लगता है कि हर पिक्चर में डाल ही दिया जाता है, बट उसका कोई मतलब नहीं है। मुझे लगता है वो एक रिडंडेंट कैरेक्टर था, पर उस उनको देख के अच्छा लगता है। Dilip Prabhawalkar ऐसे एक्टर हैं जिनको सिर्फ स्क्रीन पर देखो तो अच्छा लगता है, सो वो अच्छी चीज़ है। पर वो चले जाते हैं, आधी फिल्म के बाद वो चले जाते हैं, फिर वापस नहीं आते हैं। मुझे लगता है कि उनको एक बार वापस आना चाहिए था। Naseeruddin Shah के कैरेक्टर का जो वो है, क्या कहते हैं, रोल है, वो एक ऐसे आदमी का है कि जब मंदिर बन जाता है और मंदिर के अंदर Girish Kulkarni को ही नहीं जाने देते हैं, उसी का मंदिर है, मतलब उसी ने वो जगह खोजी, उसी के मन में भगवान आए, उसी की कोई इज्जत नहीं है, उसी की गाय अंदर बंधी हुई है, उसी को अंदर नहीं जाने दे रहे हैं। तो वो ऐसे टहल रहा होता है तो वो एक आदमी से मिलता है जिस आदमी को पानी पिलाता है, वो आदमी एक डेकॉइट निकलता है और वो बताता है कि मैं एक डाकू हूँ और मंदिर आता रहता हूँ, भगवान ने मेरी काफ़ी आस्था है और रात में पुलिस ने मुझे गोली मार दी तो मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। और फिर Girish Kulkarni डर थोड़ा सा डरता है, उसके बाद पानी की बोतल लेके अपना आगे बढ़ता है, पलट के देखता है तो डेकोइट गायब हो जाता है। जबकि उसके पैर में चोट लगी थी और कहता है कि मैं अभी यहाँ पे रुकूंगा, मेरे लोग साथी लोग आएंगे यहाँ पे अभी मुझे उठाने के लिए। मुझे जब वो मैं देख रहा था तो मुझे पता नहीं क्यों कोई कहानी याद आ रही थी, मुझे नहीं पता कौन सी कहानी याद आ रही थी। अगर आपको कोई कहानी ऐसी पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताना। पर मुझे लगता है कि कोई पुरानी कहानी है इस बारे में जहाँ पे आ, ये दिखाया गया कि भगवान ना अलग-अलग रूप में आते हैं। तो बेसिकली दिखाने की कोशिश की थी, वो डेकॉइट नहीं था, वो बेसिकली भगवान थे जो जिन्होंने फिर से दर्शन दिए थे और इसको कुछ बताने की कोशिश कर रहे थे, इसको बताने की कोशिश कर रहे थे कि you know मैं अब यहाँ नहीं रहना चाहता, मैं यहाँ से निकलना चाहता हूँ। शायद उसी की वजह से वो बाद में मूर्ति चोरी करके वहां से निकल जाता है। उसके दो भी कारण हो सकते हैं, film making point of view से ये भी हो सकता है कि जो डेकॉइट्स था वो मूर्ति लेके भाग गया, बट बाद में हमें पता चलता है कि मूर्ति लेके Girish Kulkarni भागा होता है, जो कि वैसे तो मैंने प्रेडिक्ट कर लिया था और कोई भी आसानी से प्रेडिक्ट कर लेगा, पर प्लॉट पॉइंट के हिसाब से भी वो बहुत अच्छी चीज़ थी कि आपने मूर्ति चोरी होने से पहले एक डेकॉइट को दिखाया और इस एक, एक मेटाफोरिकल लेवल पे भी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि you know भगवान डाकू बन के वहाँ पे आए हैं और दिखाते हैं कि भगवान को कोई रोक नहीं होता है, वो किसी भी तरह से कहीं भी जा सकते हैं, उनको तुम बांध नहीं सकते, तुम कितनी भी कोशिश कर लो। तो आप उनका एक ग्लोबलाइज्ड मार्केटिंग करके उनसे पैसा कमा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो भगवान से, but you can not keep him somewhere. If someone wants to really have his God, he will have it. So that's the that's a beautiful message. बहुत सारे अंडरटोन्स हैं फिल्म में, बहुत सारी चीज़ें हैं फिल्म में जो अच्छी लगती हैं। बहुत छोटे-छोटे सीन्स हैं जो मुझे पिक्चर में इतने अच्छे लगे कि वो जो Girish Kulkarni की माँ है जब वो पिक्चर देखती है, मतलब she is one of the cutest old women I have seen getting played on screen. बहुत क्यूट सीन्स हैं, मतलब औरतों के सीन्स तो बहुत ही बढ़िया हैं। एक सीन तो मेरे इस फिल्म में फेवरेट है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, जिसमें Girish Kulkarni बीमार पड़ा हुआ है और <laughs> मतलब कोई रिएक्शन नहीं है उसका, वो सो रहा है, मेरे ख्याल से शायद शूट पे भी सो ही रहा होगा वो। और गांव की सारी औरतें उसको देखने के लिए आती हैं और सारी औरतें घर से ये बहाना मार के आती हैं कि पापड़ बनाने जा रहे हैं। तो सबकी सब उस कमरे में घुसती हैं, हाथ में बेलन और चकला लेके, क्योंकि सब घर से बहाना मार के आएंगी पापड़ बनाने के लिए हम लोग जा रहे हैं। और सब अपना बेलन चकला किनारे रखती हैं और सब आके एक करके बैठती हैं और वो नीचे से लो एंगल शॉट लगा हुआ है <clears throat> और उसके Girish Kulkarni के हाथ पे, सिर पे हाथ रखती हैं, बोलती है ताप है, ताप मतलब कि फीवर है इसको, तो और मतलब ताप है मतलब कि इसको फीवर है, in the question interrogative manner पूछते हैं, क्वेश्चन के फॉर्म में पूछते हैं ताप है। और जब हाथ लगा लेते तो उसके कहते हैं ताप है मतलब कि फीवर है करके, यू नो सारी औरतें सेम डायलॉग बोलती हो, एक एक करके आती रहती है, nothing happens, only this and appears so cute and so <laughs> इतना अजीब सा सीन है वो कि देख के मतलब you, you just don't, you just, you don't get bored, you feel very joyous seeing this kind of camaraderie and the kind of concern that poor people have in their household. मुझे लगता है कि जो गांव देहात के लोग हैं ना, उनके अंदर ये बहुत ज़्यादा रहता है कि मतलब you know if something wrong happens, because जब आपके पास कुछ होता नहीं है ना तो जेलस कंपटीशन तो होगा ही नहीं। जब आपको पता है कि आप भी भिखारी हो, बगल वाला भी भिखारी है, तो जलन की तो कोई बात ही नहीं रह जाती है। तो अगर उसके साथ कुछ बुरा होता है तो आपको जेन्युइनली बुरा लगता है। अमीर लोगों के साथ ऐसा नहीं है, जितना आप सोसाइटी में ऊपर जाओगे, अगर आपके साथ कुछ बुरा होगा तो किसी को बुरा नहीं लगेगा, अच्छा लगेगा। पर गांव देहात में ऐसा है कि अगर आपके साथ कुछ बुरा हुआ है तो सबको एक्चुअली बुरा लगता है और वो आते हैं एक दूसरे की हेल्प करने, क्योंकि उनको पता है कि अगर आज मैं इसकी हेल्प नहीं करूंगा तो कल ये मेरी हेल्प नहीं करेगा। सो एक कैमेडर, एक सोसाइटी का कैमेडर बन जाता है। जब आप बड़े हो जाते हो, आपके पैसे होते हैं, आप रसूख वाले हो जाते हो, तो आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं होती है। और क्योंकि आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं होती है, आप किसी से मिलते नहीं हो, तो एक ह्यूमन बॉन्डिंग खत्म हो जाती है। तो इसीलिए गरीबों के बीच में ह्यूमन बॉन्डिंग है, क्योंकि उनके पैसे नहीं है, that's why they need other people's help. तो इसलिए ये ब्यूटी जो है ये गांव में ही देखने को मिलती है। तो वो सीन मुझे लगता है कि आइकॉनिक है और मुझे लगता है कि लोगों को देखना चाहिए कि वो सीन किस तरह से शूट हुआ है। Umesh kulkarni का डायरेक्शन टॉप नॉच है। स्टोरी कहीं पे इधर उधर हो सकती है, बीच बीच में बोरिंग हो जाती है, मतलब जब मंदिर बन जाता है उसके बाद पिक्चर बोरिंग होने लगती है, समझ में नहीं आता है कि पिक्चर में आगे क्या होने वाला है। और सच बताऊं तो बहुत ज़्यादा कुछ होता भी नहीं है, बट मतलब क्लाइमैक्स जो आप इमेजिन कर रहे हो क्लाइमैक्स और हाई जाना चाहिए या कुछ एक ट्रांसफॉर्मेशन आना चाहिए या कुछ एक रीबाउंड आना चाहिए, वैसा कुछ नहीं होता है। बहुत ही सिंपली स्टोरी जाती है और बेकार से ख़त्म हो जाती है। और यही कारण मुझे लगता है कि इस फिल्म को बहुत सारे जगह पे अवार्ड्स मिले हैं, पर इंडिया से बाहर बहुत ज़्यादा इस फिल्म को अवार्ड नहीं मिले हैं, क्योंकि इंडिया में तो ये फिल्म इसलिए चल सकती है क्योंकि आपको ये इसका कॉन्सेप्ट पता है, ये रिलीजियस आस्था पता है, बट स्टोरी वाइज पिक्चर का सेकंड हाफ थोड़ा सा वीक हो जाता है। फर्स्ट हाफ तो बहुत एंगेजिंग है, अगर आप देखोगे तो आप फिल्म को छोड़ नहीं पाओगे, बट सेकंड हाफ जो है वो फिल्म का थोड़ा सा वीक है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि फिल्म थोड़ी सी डल हो जाती है सेकंड हाफ में। बट उसके बाद भी the film is must watch for every film maker because of the shot taking, because of the camera work, because of the acting, because of the script writing, because of the dialogue writing. तो Girish Kulkarni के डायलॉग्स अमेजिंग हैं। उसका मतलब कोई भी फिल्म उठा के आप देख लो, जाए देव ना बाला साहब और अगली उठा के देख लो, और अब ऐसे मुझे नाम याद नहीं है उसके। <clears throat> एक और फिल्म है जिसके बारे में आपको बताता हूँ, डोंबिवली फास्ट, जो मुझे देखनी है और मैं जल्दी देखूंगा। इस फिल्म के पीछे मैं बहुत परेशान रहा हूँ। इसमें भी एक कुलकर्णी नाम का एक्टर है, संदीप कुलकर्णी। आ, इस फिल्म को मैं बहुत देखना चाहता था। ये एक माइकल डगलस की एक फिल्म है, उस पर बेस्ड है। अगेन मेरा दिमाग आजकल पता नहीं क्या हो गया, मैं सारी चीज़ें भूलता रहता हूँ। माइकल डगलस की एक फिल्म है आ, जिसमें वो एक सेल्समैन होता है और आ, किसी वजह से उसका दिमाग सटक जाता है और वो पूरे शहर में जाके बंदूक उठा के लोगों को मारने लगता है। बड़ी कमाल की फिल्म थी वो, एक आम आदमी का फ्रस्ट्रेशन दिखा रहा था, दिखाने वाली फिल्म थी, मतलब उसमें डायरेक्टर ने वो दिखाया था। तो वो जो फिल्म थी उस पर बेस्ड थी डोंबिवली फास्ट, और वहीं से मुझे पहली बार डोंबिवली शब्द पता चला था। तो आप समझ सकते हो जब मैं मुंबई स्ट्रगल करने जाता था तो उससे पहले ना मुंबई से रिलेटेड सारी चीज़ें मुझे बड़ी अच्छी लगती थी, बड़ी ग्लोरीफाइड लगती थी। डोंबिवली मैं चाहता था कि मैं डोंबिवली जाके देखूँ कि डोंबिवली है क्या, हालांकि मैं कभी गया नहीं। और सच्चाई तो यही है कि अगर आप मुंबई में कहीं पर भी जाओगे तो सारे के सारे शहर जगह एक ही जैसी हैं, हर जगह वही वड़ा पाव, वही समोसा पाव, वही भजिया पाव मिल रहा होगा, वैसी ही शॉप्स होंगी, वैसे ही मिसल पाव की एक दो शॉप्स होंगी और वैसी ही मार्केट होंगी, कुछ खास कहीं पे भी नहीं है ऐसा। बट है मुंबई का अपना एक चार्म है। Anyways, so this is where I sign off. आप ये फिल्म ज़रूर देखिएगा और कैसी लगी ये फिल्म ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.